मौत से पहले मिलने वाले बारह संकेक नमबर एक जब मृत्यू करीब हो तो व्यक्ति की सुनने बोलने की क्षमता खत्मसी हो जाती है उसे ना तो कुछ सुनाई देता है और ना ही वह कुछ बोल पाता है यदि व्यक्ति बोलने की कोशिश करे तो भी उसकी स्पष्ट बोली नहीं निकल पाती है नमबर दो जिस व्यक्ति की मृत्यू हो रही है उसको अपने आसपास कुछ सायों के मौजूद होने का एसास होता रहता है ऐसे व्यक्तियों को अपने पूर्वज और कई मृत्यू आती है नमबर तीन जब मृत्यों आती है तो हथेली में मौजूद रेखाए असपश्ट और इतनी हलकी दिखाई देने लगती है उसे हाथ की रेखाई देख पाना मुश्किल होता है नमबर चार यदि व्यक्ति का बाया हाथ लगातार फड़कता रहे उसका तालू अधिकांश समय सुखा रहे तो उसकी मौत भी समीक हो सकती है नमबर पांच यदि मनुष्य को मरने से 6 महीने पहले व्यक्ति को ध्रुवतारा या सूर्य दिखना बंध हो जाता है साथ ही रात में इंद्रधनुष दिखाई देने लगता है नमबर छे यदि किसी व्यक्ति के सिर पर गिद्ध, कौआ या कबूतर आकर बैठ जाए तो यह उस व्यक्ति के महीने भर में काल के गाल में समा जाने का संकेत है नमबर साथ व्यक्ति को आइने में अपना चहरा नजर आना बंध हो जाता है उसका चहरा शीशे में विकरित नजर आने लगता है यहां तक कि तेल या पानी में भी मरने वाले व्यक्ति को चहरा नजर नहीं आता है नमबर आठ यदि आपकी परचाई आपको नहीं दिख रही है तो यह मृत्यू करीब आने के सूचक माने गए है इसके आलावा अधिक आयू वाले व्यक्ति को जब अपनी छाया धड़ रहित दिखाई देने लगे तो उस व्यक्ति की मौत बहुत जल्द होने वाली होती है नमबर नौ मृत्यू के कुछ महीनों पहले जिस इंसान को मृत्यू जीब आँखे कान और नाक पत्थर के जैसी होती महसूस होने लगे तो यह व्यक्ति की जल्द मौत आने वाली है नमबर दस यदि किसी व्यक्ति का शरीर नीला या पीला पड़ जाए या फिर उसके शरीर पर धेर सारे लाल निशान दिखाई देने लगे तो यह इस ओर इशारा करता है कि व्यक्ति की मौत नस्दीक है नमबर ग्यारह जब कोई व्यक्ति चंद्रमा सूर्य या आग से उटपन होने वाली रोशनी को नहीं देख पाता तो ऐसा इनसान कुछ माही और जीवित रहेगा नमबर बारह जिस इनसान की जीब अचानक से फूल जाएं दान्तों से मवाद निकलने लगे और सेहत बहुत ज्यादा खराब होने लगे तो मान लीजिये कि उस व्यक्ति का जीवन मात्र छे माह और शेश है